Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे हम Assessment Worksheet 2 है ये आपकी कक्षा 8 के स्टुडेंट्स के लिए विशे विज्ञान है और ये वक्षीट आपकी 4 September 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें हम ये जो टेस्ट है आपका उसको डिस्कस करेंगे वक्षी शू करने से पहले बचा प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन को भी प्रिस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो उसकी नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए आज की वक्षीट में आपको क्या दिया गया है देखे आपको कोश्चन दिये गई है प्रेशन एक दिया गया है कि वे दवाएं जो हमारे शरीर में सुक्षम जीवों को मारती या उनके विकास को रोकती हैं एंटिबाइटिक कहलाती हैं तो वो दवाईयां क्या कहलाती हैं एंटिबाइटि कहलाती हैं जो हमारे शरीर में सुक्षम जीवों को मारती हैं और उनके विकास को रोकती हैं ये हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं क्योंकि ये हमें सुक्षम जीवों के हानिकारग प्रभाव से बचाती हैं एंटिबाइट Antibiotics के वल डॉक्टर की सलासे ही लेनी चाहिए आने था यह हानिकारक हो सकती है और भविश्य में कम प्रभावी हो सकती है तो यह सारी बाते हमने जो वक्षीट के थी तब ही बच्चों हमने पड़ी थी तो अब यहाँ पर Antibiotic किने कहते हैं Antibiotic हमारे लिए किस प्रकार लाबदायक है यह आपको लिखना है तो यहीं पर आपका आंसर दिया गया है वे दवाए जो हमारे शरीर में सुक्षम जीवों को मारती हैं और उनके विकास को रोकती हैं Antibiotic कहलाती हैं और यह हमारे शरीर के लिए बहुत प्योगे हैं क्योंकि यह सुक्षम जीवों को हानिकारक प्रभाव से बचाती हैं तो यहां से लेकर और यहां तक आप इसका आंसर लिख देंगे तो यह आपका प्रशन एक का आंसर हो जाएगा नेक्स देखिए सबसे पहले खोजी गई Antibiotic का नाम लिखना है और किसने ख Alexander Fleming ने खोजा था जिसकी कोज Alexander Fleming ने की थी तो यहां पे आप Alexander Fleming लिख देंगे और यहां पे आप लिख देंगे पैनिसिलीन क्लियर है स्टूडिन्स तो यहां से आप इसका आंसर कर लेंगे नेक्स देखिए नेक्स्ट है Question No.3 है दो एंटिबाइटिक के उधारन दीजिए तो अई बिटा करते हैं इसका आंसर सेकिंड का थार्ड का आंसर लिखेंगे तो एंटिबाइटिक के उधारन जो है लिखने है तो पहला हो जाएगा टेटरसाइकलीन और दूसरा हो जाएगा एरित्रोमाइसीन ठीक है तो दो उधारन आप लिख देंगे नमबर फोर देखी हमें केवल डॉक्टर की सला के बाद ही एंटिबाइटिक क्यों लेनी चाहिए तो आपको लिखना है कि डॉक्टर की सला पर ही क्यों लेनी चाहिए तो हमें डॉक्टर की सला से ही प्रतिजविक लेनी चाहिए अन्यता यह नुकसान दायक हो सकता है और ड दौक्टर द्वार निर्धारित को पूरा करना चाहिए, तो यहां से आप इसका आंसर लिखतेंगे, कि डौक्टर जो बताता है, जितने दिन के लिए एंटिबाइटिक लेने के लिए बोलता है, उतने ही दिन हमें इसका कोर्स पूरा करना चाहिए, नमबर फिफ्थ है, जीवानों से पळीन वाले रोग और ये हो जाएंगे जिवानों से फैलने वाले रोग नेक्स देखें कोसेन WAS दिया गया है रिक्तिस्तान भरने हैं इसमें शैवालल और कवक दो सुक्षम जीव उपस्थित होते हैं तो आप यहां से कम्प्रीट कर लेंगे कि लाइकेन वो क्या है सह जीविता का उधारन है जिसमें शैवाल और कवक दो सुक्षम जीव उपस्थित होते हैं बी देखें डैश एक अनोखे प्रकार का सुक्षम जीव है जो केवल किसी जीव के अंदर रहने पर ही जनन करता है तो वो क्या है वाइरस वाइरस यानि क्या कहेंगे इसको हम विशानू विशानू जैसे कोरोना विशानू है तो वाइरस एक अनोखे प्रकार का क्या है सुक् नेक्स देखिए D पार्ट है हम सुक्षम जीवों को देखने के लिए किसका इस्तिमाल करते हैं उनको देखने के लिए हम सुक्षम दर्शी का उपयोग करते हैं तो वहत आसान है आप लिख लेंगे हम सुक्षम जीवों को देखने के लिए सुक्षम दर्शी का उपयोग करते नेच्प्र देखिए, इस फार मैं ब्रेड़ को बनाते समय यस्ट दुवारा बनाई जाने वाली गैस कौनसी है, कार्बन डाय ओक्साइड गैस है। और गाल निकलती है, नेच्प्रphon दिया गया है, next question number 3 है दूद के पाश्चरी करन करने के क्या फायदे है तो दूद में पाश्चरी करन के प्रिक्रिया से दूद में मौजूद जिवानों जो है वो क्या हो चाते हैं मर जाते हैं जिससे कि दूद में किसी प्रकार के संकर्मन का खत्रा वो नहीं रहता है तो जो उसको हम क्या करते हैं एकदम से 70 डिग्री के उपर गरम करते हैं फिर एकदम से ठंडा कर देते हैं उससे जो जिवानों है उसके अंदर वो मर चाते हैं और हम बिना उबाले भी उस दूद का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें किसी प्रकार के संकर्वन का कोई खत्रा नहीं रहता। नेक्स देखें, question number 4 है, दूद से दही किस प्रकार बनाई जाती है? संक्षेप में समझाईए, उस जिवानू का नाम दीजिए, जो दूद को दही में बदल देता है। तो दूद को दही में किस प्रकार बनाई जाती है? हलके गरम दूद में थोड़ा सा दही मिलाने से वहें दही में परिवर्तित हो जाता है, तथा दही बनने में Lactobacillus नामक जिवानू जो है, वो पाया जाता है। तो दही में कौन सा जुआनू है? Lactobacillus जिसके कारण जो दही है, वो जमती है। ठीक है? तो यहां से आप अपनी worksheet बच्चों complete कर सकते हो। तो यह आपके जो है complete question दिये गए हैं, ठीक है, लास्ट question हम कर चुके हैं, दूद से दही किस प्रकार बनाई जा सकती है? तो यह थी आपके आज के assessment worksheet, I hope सभी students को यह clear है, कोई भी doubt है आप पूछ सकते हो। अगर आप बच्चों को वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक कर दीजे, शेयर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे। So, thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वरक्शीट के साथ, take care.